नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और जो एक नॉलेजफुल टॉपिक है ना उसको इधर हम कवर करने वाले हैं। दोस्तों जब भी आप किसी भी स्टॉक्स को या कंपनी को या फिर आईपीओ को अपने पोर्टफोलियो में लेते हैं तो उस पार्टिकुलर इंडस्ट्री के बारे में आपको नॉलेज रखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि यहां पर फिर है ना जो डाइवर्सिफिकेशन है ना उसका बेनिफिट हमें अपने पोर्टफोलियो से मिल सकता है। जब बात दोस्तों आ जाती है ग्रोथ की, तो अगर हम फिल्म इंडस्ट्री की ग्रोथ देखते हैं तो लास्ट के जो 10 साल है ना इनकी जो ग्रोथ है ना आपको एक रॉकेट की भांति दिखाई देगी। और अब आज की डेट में फिल्में देखना कौन पसंद नहीं करता, सब फिल्में देखते हैं, पास्ट के अंदर भी फिल्में देख रहे थे और आने वाले समय में भी देखेंगे तो यहां पर जो ये ग्रोथ है ना कंटिन्यू आपको आने वाले समय में भी देखने को मिलेगी। अब आप लोग इधर ये बोल रहे हो कि भैया बात स्टॉक मार्केट की हो रही है तो यहां पर जो फिल्म इंडस्ट्री फिल्में की बात कैसे होगी, क्योंकि दोस्तों फिल्म इंडस्ट्री की जो ग्रोथ है इसके टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस मुझे बहुत ही ज्यादा मजबूत लगते हैं। और लेटेस्ट दोस्तों मैं यहां पर है ना जो मार्केट का एनालिसिस कर रहा था, जो एक आईपीओ के ऊपर मेरी नजर पड़ी उसका नाम है baweja studios, जो कि फिल्म प्रोडक्शन यानी फिल्म इंडस्ट्री से ही बिलोंग करता है। तो उसका टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस मुझे दिखा तो बहुत ही ज्यादा मजबूत मुझे लगा, तो मुझे लगा कि भैया वीडियो के थ्रू आपको भी ये जो इन्फॉर्मेशन है ना शेयर कर दूं। देखिए जो baweja studios जो इनकॉर्पोरेशन ये कंपनी बनी थी 2001 में बनी थी, जो इसने है ना 22 से ज्यादा प्रोजेक्ट है और जो जो 6 फिल्में है ना ऑलरेडी जून 2023 तक दोस्तों ये कंप्लीट कर चुकी है। यहां पर जो इनकी सातवीं फिल्म है वो ऑनगोइंग चल रही है, बहुत ही जल्दी वो भी कंप्लीट हो जाएगी। अगर अब बात फिल्मों की हो रही है तो दोस्तों जो कंपनी ने दिलवाले दिल जले कयामत जो है ना सीरीज थी, साथ में भोकाल 1 भोकाल 2 जैसे दोस्तों जो दिग्गज फिल्में हैं वो इधर दी है। साथ में कंपनी का अगर आप छोटा सा रेवेन्यू के ऊपर नजर मारते हैं तो यहाँ जो रेवेन्यू है 86% से ज्यादा आपको फाइनेंशियल ईयर 2023 में इधर ग्रो होता हुआ दिखाई दे जाएगा। इसका जो पीएटी है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 188% से ज्यादा फाइनेंशियल ईयर 2023 में ग्रो होता हुआ दिखाई दे जाएगा। और जीएमपी भी अगर आप लोग देखोगे ना आज की डेट में भैया इधर है ना 23 से लेकर 25 रुपए तक का जो जीएमपी है ना इधर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो भैया इतनी सारी इंफॉर्मेशन देखने के बाद तो इस पार्टिकुलर आईपीओ के बारे में और भी ज्यादा जानना बहुत जरूरी है। तो जो baweja studios है एक एसएमई आईपीओ है, जो इसकी ओपन डेट है वो है 29 जनवरी 2024। यहां पर जो इसकी क्लोज डेट है वो है 1 फरवरी 2024। तो इन्हीं डेट के अंदर आपको जो है ना इस आईपीओ के लिए अप्लाई करना है। इसका दोस्तों जो इशू साइज है वो चौरानवे पॉइंट सेवेंटी थ्री करोड़ रुपए के आसपास है। यहां पर जो है ना इसका लोट साइज है ना वो 800 शेयर्स का जो लोट साइज इधर पड़ेगा, यानी कि भैया हमें जो रिटेल इन्वेस्टर है वो लोट के अंदर अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसका देखिए जो यहां पर इशू प्राइस है वो एक सौ सत्तर रुपए से लेकर एक सौ अस्सी रुपए तक का है। तो यहां पर दोस्तों जो है ना इस रेट के ऊपर हमें अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसके जो टोटल है ना जो 800 से हम मल्टीप्लाई करते हैं तो टोटल हमारा जो मिनिमम जो इन्वेस्टमेंट वो हो जाता है एक लाख चौवालीस हजार रुपए, यानी इस इन्वेस्टमेंट के साथ जो रिटेल इन्वेस्टर है इस आईपीओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर जो टोटल दोस्तों अगर हम शेयर ऑफर देखते हैं वो यहां पर देखिए जो है ना आपको बावन लाख तिरसठ हजार जो चालीस दिखाई दे जाएंगे। फेस वैल्यू दोस्तों जो पर जो शेयर्स की रहेगी वो दस रुपए रहेगी। साथ में अगर हम देखेंगे ऑफर टू पब्लिक है वो यहां पर है ना जो इक्कीस लाख सैंतालीस हजार जो चालीस जो शेयर्स है, और रिटेल मैक्सिमम है ना वो आठ सौ शेयर्स के लिए यानी एक लोट के लिए इधर अप्लाई कर सकता है। तो यहां पर जो इंपॉर्टेंट डेट मैं आपको बता देता हूं, जो इसकी ओपनिंग डेट है वो है 29 जनवरी 2024, इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो है एक फरवरी 2024।
बेसिक जो अलॉटमेंट होगा वो होगा 2 फरवरी 2024 को, यानी कि जो अलॉटमेंट किस किस को होगा। उसके बाद अगर किसी को अलॉट नहीं हो पाता तो उसका जो रिफंड है वो 5 फरवरी 2024 को इधर हो जाएगा और यहां पर जो शेयर्स है वो क्रेडिट हो जाएंगे 5 फरवरी 2024 को और लिस्टिंग डेट रहेगी इसकी 6 फरवरी 2024 को। जो तो जो ये एनएससी एसएमई आईपीओ है, एनएससी के ऊपर इधर लिस्टिंग होगा। Baweja studios limited का अगर हम फाइनेंशियल देखते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर या फिर ईयर ऑन ईयर, सबसे पहले हम रेवेन्यू देखते हैं। कंपनी का यहां पर 31 मार्च 2022 को जो रेवेन्यू था चार हजार छियानवे लाख रुपए था, जबकि 31 मार्च 2023 को दोस्तों ये पहुंच गया सात हजार छह सौ अट्ठाईस पॉइंट थ्री वन लाख का, जबकि 30 सितंबर 2023 को ये 3,890 लाख रुपए के आसपास पहुंच गया। कंपनी का अगर पीएटी देखते हैं, प्रॉफिट देखते हैं तो 31 मार्च 2022 को ये 275 लाख रुपए था, यानी 2 करोड़ 75 लाख रुपए, जबकि यहां पर 31 मार्च 2023 को ये 7 करोड़ छियानवे लाख रुपए पहुंच गया, जबकि 30 सितंबर 2023 को ये है ना 4 करोड़ और 35 लाख रुपए के आसपास इधर पहुंच गया। कंपनी के अगर आप नेटवर्थ देखेंगे तो वो भी आपको कंटिन्यू इधर इंक्रीज होती हुई दिखाई दे जाएगी। Baweja स्टूडियो का अगर हम साथ में यहां पर stand alone year on year basis के ऊपर इसका फाइनेंशियल देखते हैं तो सबसे पहले रेवेन्यू देखिए 2021 में इधर 19 करोड़ रुपए थी, 2022 में ये 40 करोड़ रुपए के आसपास थी, जबकि 2023 में डायरेक्टली अगर आप लोग देखोगे तो 73 करोड़ रुपए इधर पहुंच गई। तो कंपनी का जो रेवेन्यू है ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर आपको अप्रोक्सीमेटली जो डबल है ना वो जंप होता हुआ दिखाई दे जाएगा। कंपनी का अगर हम नेट प्रॉफिट है ना जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कम जो है ना कंपेयर करते हैं तो 2022 में ये है ना जो 2 करोड़ रुपए था, जबकि 2023 के अंदर आपको ये 7 करोड़ रुपए तक है ना होता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो यहां पर अप्रोक्सीमेटली है ना 4 टाइम्स है ना आपको जो ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर जो प्रॉफिट है ना, जो नेट प्रॉफिट जंप होता हुआ दिखाई देगा। रिटर्न ऑन इक्विटी भी अगर आप कंपनी की देखोगे तो यहां पर जो कंपनी की आपको अच्छी दिखाई दे जाएगी। साथ में अगर आप इसका ईपीएस देखते हैं तो 2022 में 2.82 था, जबकि 2023 में दोस्तों ये डायरेक्टली पहुंच गया 7.38 के आसपास पहुंच गया। यानी अगर हम ओवरऑल बात करें दोस्तों, अगर हम सिंपल सी वर्ड में बात करें, अगर आप कंपनी के फाइनेंशियल देखते हैं तो आपको काफी ज्यादा मजबूत इधर दिखाई दे जाएंगे। कंपनी का दोस्तों अगर हम इंडस्ट्री देखते हैं तो फिल्म इंडस्ट्री पहले भी ग्रोथ दे रही थी, आने वाले समय में भी इधर ग्रोथ है ना भैया दिखाने वाली है। और साथ में यहां पर दोस्तों जो इनके जो ऑनगोइंग जो प्रोजेक्ट है वो भी बहुत ही जल्दी है ना इसकी जो अपडेट आने वाली है, तो जिससे कंपनी के जो फाइनेंशियल है ना और भी ज्यादा इधर मजबूत होने वाले हैं। अब बात आ जाती है दोस्तों जिस आईपीओ का हम कंक्लूजन के ऊपर पहुंचते हैं। देखिए अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हैं, लिस्टिंग गेन के लिए देख रहे हैं, जिस तरह से gmp के अंदर 25 रुपए तक का जो अपसाइड जो प्राइस है ना आपको देखने के लिए मिल रहा है, तो यहां पर लॉन्ग टर्म के लिए मेरे हिसाब से भैया मुझे ये बेस्ट आईपीओ लगता है। फिर भी आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपके जो टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस कीजिए, अगर आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइजर है उसकी सलाह लीजिए, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ इंफॉर्मेशन पर्पज के लिए है। इस वीडियो के अंदर कोई भी जो बाय और सेल रिकमेंडेशन है ना वो नहीं दी गई है। दोस्तों Baweja studios limited के बारे में आपका क्या कमेंट है इस आईपीओ के बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिए। दोस्तों फिर मिलेंगे इस तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।